हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online GS by Diwakar में। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा है अच्छे होंगे और कमेंट सेक्शन में भी बताएं कैसे हैं आप सभी। तो अभी तक हमारी जो Current Affairs की सीरीज चल रही थी उसको हम आगे लेकर के आए हैं। Current Affairs के पार्ट हमारे 16 हो चुके हैं जो कि हमारे चैनल पर हैं और ये पार्ट 17 है जिसको कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही रखा गया है, जिसमें आपके सभी एग्जाम इसमें कवर हो जाएंगे। जो आपको इसमें क्वेश्चंस हम लेके आए हैं, जो डेटा हम लेके आते हैं, वो सिर्फ हम कुछ एग्जाम के हिसाब से ही लेके आते हैं, कुछ भी आलतू फालतू का इसमें हम ज़्यादा नहीं रखते हैं। जितना डिटेल होता है, जितना पेपर में पूछा जा सकता है उतना ही बताएंगे, उससे आगे हम ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे बोल बोल के। तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट 17। इसका पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है इसका, नवंबर 2022 में भारत ने किस वर्ष के कार्यकाल हेतु इंटरनेशनल इलेक्ट्रॉनिक कमीशन का उपाध्यक्ष और स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट बोर्ड एसएमबी का अध्यक्ष पद जीता? तो ये कौन सा था वर्ष? 2022-23 या 2022-24 या 2023-25 या 2024-26? ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, 2023 से 25 के। कब जीता था ये? तो ये नवंबर 2022 में। कार्यकाल इसका कितना हो गया? 2023 से 25 में। बाकी इसके बारे में इतना ही जानना है। और ये क्या है? आईईएससी क्या है? इंटरनेशनल इलेक्ट्रॉनिक कमिश्नर कमीशन है जी। ये एक इंटर अंतर्राष्ट्रीय मानक प्रतिष्ठान है जो सभी इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल संबंधित प्रौद्योगिकी के लिए अंतर्राष्ट्रीय मानक तय करता है। नेक्स्ट, देश के पहले श्योरिटी बॉन्ड, गारंटी बॉन्ड बीमा उत्पाद के संबंध में कौन सा तथ्य सही नहीं है? तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं, 19 दिसंबर 2022 को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने इसे लॉन्च किया। बजाज अलायंस जनरल इंश्योरेंस ने इस महत्वपूर्ण उत्पाद को लॉन्च करने की पहल की। श्योरिटी बॉन्ड इंश्योरेंस बीमा प्रिंसिपल के लिए एक जोखिम हस्तांतरण उपकरण है जो ठेकेदार द्वारा अपने संविदात्मक दायित्व को पूरा न करवाने की स्थिति में नुकसान बजाता है। और डी ऑप्शन इसका यहाँ पर दिया गया है, इसकी सहायता बैंक गारंटी पर बुनियादी ढांचा, ठेकेदार की निर्भरता और अधिक बढ़ेगी। एक मिनट, इसके ऑप्शन नीचे होंगे। अच्छा, इसमें सॉरी, हाँ ऑप्शन इसमें हमें सही गलत बताना है, कौन कौन सा एक गलत है वो हमें देखना है। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी, डी ये बोला, इसकी सहायता बैंक गारंटी पर बुनियादी ढांचा क्षेत्र के ठेकेदारों की निर्भरता और अधिक बढ़ेगी, ये गलत है। नेक्स्ट, इसमें क्या होगा, जो ठेकेदारों की निर्भरता है वो कम होगी। चौदह दिसंबर 2022 को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद इकोसॉक ने किस देश को महिलाओं की स्थिति पर आयोग से निलंबित करने के लिए प्रस्ताव पारित किया है? ऑप्शन ए दिया गया इसका ईरान, ऑप्शन बी इराक, उत्तर कोरिया या दक्षिणी सूडान। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा option A Iran, A option इसका सही हो जाएगा। ईरान का कार्यकाल कितना था इसका? 2022 से 26 का रहा है इसमें। नेक्स्ट, और ये जो प्रस्ताव है वो निलंबित क्यों किया गया है, क्यों हटाया गया है? तो इसमें क्या महिलाओं एवं लड़कियों का इसमें उत्पीड़न होता था, इसलिए इसको हटाया गया था। नेक्स्ट, 8 से 9 दिसंबर 2022 के मध्य भारतीय नौसेना और किस देश की नौसेना के बीच इंडिया इंडो का उनतालीसवां संस्करण आयोजित हुआ है? श्रीलंका, इंडोनेशिया, मलेशिया या बांग्लादेश? ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी इंडोनेशिया। उनतालीस उनतालीसवां संस्करण कहाँ पे हुआ है? इंडोनेशिया में। नेक्स्ट, सात दिसंबर 2022 को किसके द्वारा यूपीआई पेमेंट सेवाओं को और बेहतर बनाने हेतु सिंगल ब्लॉक मल्टीपल डेबिट सुविधा शुरू करने की घोषणा की गई है? तो ये भारतीय स्टेट बैंक ने, वित्त मंत्रालय ने, या भारतीय रिजर्व बैंक ने, या पंजाब नेशनल बैंक ने? ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी भारतीय रिजर्व बैंक ने इसको घोषणा की गई है। कब की गई है? सात दिसंबर 2022 को की गई है। उद्देश्य क्या है इसमें? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, ये इसकी यूपीआई की फुल फॉर्म क्या है? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, पेमेंट सेवाओं को और बेहतर बनाना, ये उसका उद्देश्य रखा गया है। नेक्स्ट, सात दिसंबर 2022 को भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास, ये भी क्वेश्चन आता है कि अध्यक्षता में मौद्रिक नीति समिति ने मौद्रिक नीति वक्तव्य 2022 से 23 जारी किया। इससे संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। आरबीआई ने रेपो दर में 35 आधार अंक की वृद्धि की। इसके अनुसार जीडीपी वृद्धि 6.8 प्रतिशत रहने का अनुमान है। तो इसके ऑप्शन कौन कौन से सही हैं? ऑप्शन एक, मैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा option B, sorry option C इसका सही हो जाएगा, एक और दो दोनों। आरबीआई ने रेपो दर में पैंतीस आधार अंक की वृद्धि की है, ये सही है। इसके अनुसार जीडीपी वृद्धि छः पॉइंट आठ प्रतिशत रहने का अनुमान है, ये भी सही है। नेक्स्ट, केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्रा रिटेल से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने 1 दिसंबर 2022 से इसके पहले प्रायोगिक परिचालन शुरू करने की घोषणा की। इस प्रायोगिक परिचालन की शुरुआत में चार शहर मुंबई, दिल्ली, बंगलुरु और भुवनेश्वर को शामिल किया गया है। तो इसके ऑप्शन, एक मिनट, ऑप्शन नीचे दिए गए हैं इसके, हाँ, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों सही है। यानी कि क्वेश्चन क्या था एक बार, भारतीय रिजर्व बैंक ने एक दिसंबर 2022 को पहले प्रायोगिक परिचालन शुरू करने की घोषणा की है, ये भी सही है। इस प्रायोगिक परिचालन की शुरुआत में चार शहर कौन कौन से हैं? मुंबई है, नई दिल्ली है, बेंगलुरु है और भुवनेश्वर है, इनको जोड़ा गया है। नेक्स्ट, एक मिनट, हम्म, फोर्ब्स द्वारा दिसंबर 2022 में जारी एशिया के सबसे बड़े दानदाताओं की सूची कितने भारतीयों को शामिल किया गया है? इसमें कितने लोगों को शामिल किया गया है? तो इसमें किया गया है तीन लोगों को इसमें शामिल किया गया है। नाम क्या है इनका तीन लोगों का? गौतम अडानी, शिव नाडर, अशोक सूटा, ये इनके नाम है। किसने जारी किया है? फोर्ब्स द्वारा किया गया है। संख्या कितने, ये कहाँ के हैं? भारत के हैं तीन लोग, ठीक है। नेक्स्ट, तेरह से सत्रह फरवरी 2023 के मध्य एयरो इंडिया 2023 कहाँ आयोजित होगा? तो नई दिल्ली, बेंगलुरु, भुवनेश्वर या हैदराबाद। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, बेंगलुरु में। कहाँ पर आयोजित होना है ये? बेंगलुरु में होगा। किसके द्वारा होगा? रक्षा उत्पादन विभाग, रक्षा मंत्रालय द्वारा होगा ये। उद्देश्य क्या होगा इसका? घरेलू विमानन उद्योग को बढ़ावा देना। थीम क्या थी इसकी?
उद्देश्य क्या था? घरेलू विमानन उद्योग को बढ़ावा देना। और थीम थी इसकी तो द रनवे ऑफ बिलियन, एक मिनट लिख देती हूँ इसको, the runway to a billion opportunity, ठीक है, ये इसकी थीम थी। नेक्स्ट, हाल ही में खोजे गए दो एक्सोप्लेनेट केपलर 138 और केपलर 138 सी और डी की खोज किस तारामंडल में की गई? तो ये कौन सा है ऑप्शन इसका? हाइड्रा, बिरगो, लायरा या पेगासस। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, लायरा में इसकी खोज की गई। कहाँ पे? लायरा में। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। किसने खोज की है? तो यूनिवर्सिटी ऑफ मॉन्ट्रियल ने इसकी खोज की है, संस्थान है। नेक्स्ट, और ये जो एक्सोप्लेनेट क्या होता है? ये वह ग्रह होता है जो कोई भी ग्रह है जो हमारे सौरमंडल के बाहर किसी भी तारे की जो परिक्रमा करता है उसको हम एक्सोप्लेनेट बोलते हैं। ओके, चलिए, तीन दिसंबर 2022 में हिमालयी क्षेत्र में पाए जाने वाले किन किन औषधीय पौधों की प्रजाति या प्रजातियों में आईयूसीएन की लाल सूची में शामिल किया गया है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, और जो इससे पहले निकल गया है क्वेश्चन एक्सोप्लेनेट वाला, ये क्वेश्चन तो इसमें दिया गया है मेजो मेजोइपिस पेलेटा या फ्रिटिलोरिया सिरोसा या डेक्टा डेक्टाइलोरिया हटागिरिया। इन पौधे के नाम है थोड़े से अजीब है। केवल एक, केवल दो, दो और तीन, और डी में एक दो तीन। तो इसके ऑप्शन सही हो जाएंगे आपके तीनों, तीनों को इनमें एक मिनट, आईयूसीएन रेड लिस्ट में इनको रखा गया है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। कहाँ पे है ये? हिमालय क्षेत्र में पाए जाते हैं। और कैसे ये जो पौधे हैं ना वो बारहमासी हैं, जड़ी बूटी टाइप के ये पौधे हैं। नेक्स्ट, आईएनएस मोरमुगाओ से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। 18 दिसंबर 2022 को इसे मुंबई के नौसेना डॉकयार्ड में आयोजित एक कार्यक्रम में कमीशन किया गया। यह प्रोजेक्ट पंद्रह बी पी फिफ्टीन बी श्रेणी का दूसरा स्वदेशी स्टील विध्वंसक है। इसके ऑप्शन दिए गए हैं। ऑप्शन केवल एक, केवल दो, दो, एक और दो दोनों, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा एक और दो दोनों। एक मिनट, अभी जो क्वेश्चन आया था उसमें पहले आईयूसीएन के बारे में, तो आईयूसीएन के बारे में और जान लीजिए क्योंकि इसके बारे में काफ़ी पूछा जाता है, मुख्यालय वगैरह इसका कहाँ पे है। तो इस कब हुए थे आईयूसीएन की स्थापना, कब हुई थी? 1948 में हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। देश इसमें अभी कितने जुड़े हुए हैं? 170 से इसमें अधिक देश जुड़े हुए हैं और सदस्य तो इसके काफ़ी हैं, 1400 से अधिक सदस्य हैं। ये इसके बारे में जानकारी आईयूसीएन के बारे में जो पूछी ही जाती है, अक्सर करके पूछी जाती है इन चीज़ों के बारे में। आईयूसीएन, यूनेस्को वगैरह ये हुआ, इनके बारे में हमेशा पूछा जाता है। पहले अनारला जहाज के संबंध में विकल्प में कौन सा तथ्य सही नहीं है? 20 दिसंबर 2022 को इस जहाज का शुभारंभ चेन्नई के मेसर्स एल एंड टी कट्टुपल्ली में किया गया। भारतीय नौसेना के लिए निर्मित आठ S W S W C project में से पहला जहाज है। यह जहाज Garden Reach Ship Builders and Engineers द्वारा निर्मित किया गया है। इस जहाज की अधिकतम गति 35 समुद्री मील है। तो इसमें हमें सही नहीं ढूंढना है, तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा आपका ऑप्शन, इस जहाज की जो अधिकतम समुद्री मील है वो कितनी है? 35 मील नहीं है। ऑप्शन इसका आपका डी गलत हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अधिकतम जो है 25 समुद्री मील है इसकी, ठीक है, ये आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट, एक मिनट, ये क्वेश्चन फिर से वही आ गया है। हम्म, एक मिनट, हाँ हाँ ये क्वेश्चन दो बार आ चुका है आपका, उसका भी ऑप्शन डी हो जाएगा जो उसका है। जापान ने दिसंबर 2022 में अगली पीढ़ी को लड़ाकू विमान के निर्माण की घोषणा की है। लड़ाकू विमान का निर्माण जापान किन या किन देश या देशों के साथ मिलकर संयुक्त रूप से करेगा? तो ब्रिटेन, इटली या यूएस। ऑप्शन इसके दिए गए हैं केवल एक, एक और दो दोनों, सी में एक दो तीन दिया गया है, डी में कोई नहीं दिया गया है। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, एक और दो दोनों, ब्रिटेन और इटली के संयुक्त रूप से यह करेगा। क्यों कर रहा है ये? तो भाई भाई कारण तो सबका एक ही है, चीन। चीन एवं उत्तर कोरिया से जो खतरा बढ़ रहा है उससे निपटने के लिए संयुक्त रूप से ये कार्य करेगा, विमान बनाएगा, लड़ाकू विमान बनाएगा, सैन्य क्षमता में वृद्धि रखेगा। और किसके साथ है? ब्रिटेन और इटली के साथ मिलकर ये कर रहा है। कब? तो 9 दिसंबर 2022 को। और कब तक ये तैनात हो जाएगी सेना? तो 2035 तक ये लड़ाकू विमान तैनात हो जाएगा। Next, space tech innovation network से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसके ऑप्शंस रुको। हम्म, यह भारत का पहला समर्पित मंच होगा जो तेजी से बढ़ती अंतरिक्ष उद्यमशीलता पारिस्थितिकी तंत्र के लिए नवाचार और उद्यम विकास के लिए समर्पित होगा। 6 दिसंबर 2022 को इसरो ने इसको लॉन्च करने के लिए सोशल अल्फा के साथ साझेदारी पर हस्ताक्षर किया था। ऑप्शन इसके दिए गए हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा option B, sorry option C इसका सही हो जाएगा, एक और दो दोनों। कब इसको किसने लॉन्च किया था? इसरो ने इसको लॉन्च किया था। साझेदारी किसकी थी? इसरो की। और सॉरी लॉन्च किसने किया था? सोशल अल्फा ने साझेदारी रख के। और कब थी ये? तो 6 दिसंबर 2022 को। सोशल अल्फा क्या है? तो एक गैर लाभकारी संगठन है। कैसा है ये? गैर लाभकारी संगठन है जिसकी स्थापना कब हुई थी? 2016 में इसकी स्थापना हुई थी। और ये विज्ञान और तकनीकी स्टार्टअप के लिए मल्टी स्टेज इनोवेशन क्यूरेशन और डेवलपमेंट प्लेटफॉर्म है ये। नेक्स्ट, और ये क्या करता है, जो उद्यमशीलता और बाजार निर्माण नवाचारों की शक्ति के जरिए सबसे महत्वपूर्ण सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय चुनौतियों का भी ये समाधान करता है आराम से। नेक्स्ट देखते हैं, दिसंबर 2022 में किस संस्थान ने विश्व की पहली जीएमएस आधारित संकर लोबिया लॉन्च की? तो धरती एग्रो, कृषिफाई, कृषिको या खेतीबाड़ी संघ। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा धरती एग्रो, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। कब लॉन्च की थी? 2022 में। हाल ही में आईसीएआर और आईएआरआई के चने की सूखा सहिष्णु प्रजाति विकसित किया गया है। इस प्रजाति का क्या नाम है? पूसा जेजी, पूसा गोल्ड या पूसा बोल्ड या पूसा जेजी 25। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा पूसा जेजी 16, ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। किसके द्वारा की गई है? तो आईसीएआर और आईएआरआई। नाम क्या है? पूसा जेजी 16। आईसीएआर की स्थापना कब हुई थी? आईसीएआर की स्थापना हुई थी आपकी 1929 में। मुख्यालय कहाँ पे इसका? नई दिल्ली में है। आईसीआर की फुल फॉर्म क्या होती है? Indian Council of Agriculture Research. IARI की स्थापना कब हुई थी? आईएआरआई की स्थापना हुई थी आपके 1905 में और इसका मुख्यालय भी नई दिल्ली है। और हाँ, इसकी फुल फॉर्म क्या है? इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये इसकी फुल फॉर्म है। नेक्स्ट, 16 दिसंबर 2022 को उन्नत रडार उपग्रह सोट को लॉन्च किया गया, एस डब्ल्यू ओ टी लॉन्च किया गया। इसको संयुक्त रूप से किसके द्वारा विकसित किया गया? यूएस और जापान, यूएस और इटली, यूएसए और भारत या यूएसए और फ्रांस। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी, यूएसए और फ्रांस। किसको? एस डब्ल्यू टी सोट को लॉन्च किया गया संयुक्त रूप से, ठीक है। इसका फुल फॉर्म क्या है? Surface water and ocean topography. क्या है इसका फुल फॉर्म? लिखें कि हम बोल ही देते हैं, surface water and ocean topography, ये आप लिख लेना। नेक्स्ट, एक ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन इसका सही हो जाए, ऑप्शन सॉरी बोलने तो है ही। ओशन वेव एनर्जी इनके ओशन वेव एनर्जी कन्वर्टर भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं द्वारा विकसित किया गया है। इसका नाम सिंधुजा वन है। यह कन्वर्टर समुद्री लहरों से बिजली उत्पाद उत्पन्न करने में सक्षम है। इस उपकरण को तमिलनाडु के तूतीकोरिन तट से लगभग छः किलोमीटर दूर 20 मीटर गहरे स्थान पर तैनात किया गया है। इसके ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन एक, एक और दो, बी में एक दो तीन, दो तीन या डी में सभी। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका नाम सिंधुजा वन है और इसको आईआईटी मद्रास के शोधकर्ताओं द्वारा विकसित किया गया है। इस उपकरण को कहाँ पे? तमिलनाडु के तूतीकोरिन तट से छः किलोमीटर दूर मीटर गहरे स्थान पर तैनात किया गया है। इसके सभी ऑप्शन आपके सही हो जाएंगे। और ये क्या करेगा? समुद्री लहरों से बिजली उत्पन्न कर पाएगा। नेक्स्ट, पाँच दिसंबर 2022 किस राज्य सरकार ने स्टार्टअप टेक ईगल के साथ साझेदारी में एशिया के पहले ड्रोन डिलीवरी हब और नेटवर्क के अनावरण किया है? तो नागालैंड, मेघालय, महाराष्ट्र या कर्नाटक। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी मेघालय। और ये कहाँ की सरकार है? मेघालय सरकार द्वारा ही इसको शुरू किया गया है। नाम क्या है इसका? स्टार्टअप टेक ईगल। और इसका उद्देश्य क्या है? ड्रोन का वितरण करके, नेटवर्क का उपयोग करके राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में दवाओं, नैदानिक नमूनों, टीकों आदि आवश्यक चीज़ों की आपूर्ति को शीघ्र एवं सुरक्षित रूप से लोगों तक पहुंचाना, ये इसका उद्देश्य है। नेक्स्ट, अट्ठाईस नवंबर 2022 को विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मंकी पॉक्स बीमारी के लिए नए नाम की सिफारिश की है। इस बीमारी का नया नाम क्या होगा? सेलपॉक्स, एमपॉक्स, मकापॉक्स या उपरोक्त में से कोई नहीं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसका सही हो जाएगा आंसर बी एमपॉक्स इसका नाम किया गया है।
नेक्स्ट, एमपॉक्स ध्यान रखना, ठीक है। 28 नवंबर 2022 को किस अंतरिक्ष तकनीक स्टार्टअप ने सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा में भारत का पहला निजी लॉन्च पैड मिशन नियंत्रण केंद्र लॉन्च किया है? तो ऑप्शन इसके दिए गए हैं ध्रुव स्पेस, पिक्सल, एस्ट्रोगेट या अग्निकुल कॉस्मोस। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी अग्निकुल कॉस्मोस। उद्घाटन किसने किया था इसका? तो एस सोमनाथ ने किया था, जो कि कौन है? इसरो के अध्यक्ष हैं इस टाइम पर। कब लॉन्च किया गया था? 28 नवंबर 2022 को किया था। कहाँ से किया गया था? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से। नेक्स्ट, चलिए आगे का क्वेश्चन। तीस नवंबर 2022 को भारतीय तटरक्षक के उन्नत हल्के helicopter A L H M के थर्ड स्क्वाड्रन को कहाँ स्थित आईसीजी एयर स्टेशन में शामिल किया गया है? ऑप्शन इसके नीचे है, कोच्चि, चेन्नई, मुंबई या विशाखापत्तनम। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी चेन्नई। नेक्स्ट, इसको जहाँ पे शामिल करने से क्या होगा? तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के संवेदनशील समुद्री क्षेत्र में सुरक्षा के दृष्टिकोण से भारतीय तटरक्षक की क्षमता में क्या होगा, और भी वृद्धि हो जाएगी, इसलिए इसको शामिल किया गया है। बी ट्वेंटी वन रडार विमान से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। 2 दिसंबर 2022 को अमेरिकी वायुसेना द्वारा इस विमान का अनावरण किया गया। यह विश्व का पहला छठी पीढ़ी का परमाणु स्टील्थ बॉम्बर विमान है। तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं, एक मिनट थोड़ा सा ऊपर कर लूँ। केवल एक, दो, एक और दो दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी एक और दो दोनों। कहाँ पे इसका किया गया था अनावरण? कैलिफोर्निया में इसका अनावरण किया गया था। कैलिफोर्निया कहाँ पे है आपको ये तो सबको पता होगा, अमेरिका में है। किसने अनावरण किया था? तो अमेरिकी वायुसेना ने किया था। क्वेश्चन में ही दिया गया है, सॉरी ऑप्शन में दिया गया है आपका। नेक्स्ट, अग्नि थ्री मिसाइल से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए। 23 नवंबर 2022 को इस मिसाइल का उड़ीसा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप को सफल परीक्षण किया गया। यह सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। ऑप्शन इसके दिए गए हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या उपयुक्त में से कोई नहीं। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन एक, केवल एक, ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। या तेईस नवंबर 2022 को इस मिसाइल को ओडिशा के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप के सफल परीक्षण किया गया, ये सही है, लेकिन ये सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है, ये गलत है। ये कहाँ पे करती है? सरफेस टू सरफेस मार करती है, यानी कि सतह से सतह में ही ये मार करने वाली मिसाइल है, ना कि सरफेस टू एयर। ओके, अगला क्वेश्चन, 24 नवंबर 2022 को प्रोजेक्ट 15 B stealth guided missile विध्वंसक के दूसरे पोत 15 B by one twenty seven zero five, एक मिनट यहाँ पे शायद छोटा करके, ओहो आया ही नहीं है, यहाँ पे आप देखना ना वन टू सेवन जीरो फाइव ये लिखा हुआ है यहाँ पे। ओके, मार्मू गोवा को भारतीय नौसेना को सुपुर्द किया गया। यह पोत किसके द्वारा निर्मित किया गया? तो ऑप्शन दिया गया Hindustan shipyard limited, Mazagon dock ship builder limited, garden reach ship builder एवं इंजीनियर्स या sea blue shipyard limited. Option इसका सही हो जाएगा option B Mazagon dock ship builder limited द्वारा इसको निर्मित किया गया। कब इसको रखा गया था? तो इसको 2015 में इसको शुरू किया गया था। 2015 से अभी इसको निर्मित कौन कर रहा है? MDL Mazagon dock ship builder limited इसको कर रहा है। अधिकतम गति कितनी होगी? 30 समुद्री मील इसकी गति हो जाएगी। कितना ये विस्थापन क्षमता, मतलब कितना ये वजन ले जा सकता है? तो चौहत्तर सौ टन ये वजन ले जा सकता है। सत्तर सत्रह मीटर चौड़ा है, सत्रह मीटर चौड़ा है एवं एक सौ तिरसठ मीटर यह लंबा है। ठीक है, नेक्स्ट, रॉल्स रॉयस ए ई इक्कीस सौ ए क्षेत्रीय विमानन इंजन से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह विश्व का पहला हाइड्रोजन संचालित विमान इंजन है। रॉल्स रॉयस और ईजी जेट ने इसका सफल परीक्षण किया है। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों या कोई नहीं। ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा एक और दो दोनों ही सही है। विश्व का पहला हाइड्रोजन संचालित विमान है। नाम क्या है इसका? रॉल्स रॉयस ए ई इक्कीस सौ ए।
क्या इजी जेट इसका सफल परीक्षण किया गया है। किसके द्वारा किया गया है? इजी जेट के द्वारा इसका परीक्षण किया गया है। कहाँ पे किया गया है? बॉस्कम डाउन यूके में इसको, आप यूके ध्यान रखिए, यूके में इसका परीक्षण किया गया है। नेक्स्ट, रोहिणी आर एच दो सौ साउंडिंग रॉकेट से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह रोहिणी आर एच दो सौ साउंडिंग रॉकेट का लगातार दो सौवां सफल परीक्षण प्रक्षेपण है। तेईस नवंबर 2022 को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा इसका प्रक्षेपण किया गया है। ऑप्शन इसके सही हो जाएंगे। ऑप्शन दिए गए हैं केवल एक, केवल दो, एक और ना, एक और दो दोनों, या फिर कोई नहीं। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और दो दोनों। और रोहिणी आर एच दो सौ साउंडिंग रॉकेट का लगातार दो सौवां सफल परीक्षण है। कौन सा है? दो सौवां है। तेईस नवंबर 2022 को भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा इसका प्रक्षेपण किया गया है। किसके द्वारा किया गया है? इसरो द्वारा। कहाँ पे किया गया है? तो ये इसका प्रक्षेपण तिरुवनंतपुरम, कहाँ पे किया गया? केरल में तिरुवनंतपुरम है, वहाँ पे इसका परीक्षण किया गया है। किसने किया है? तो इसरो ने ही किया है, तो बता ही दिया। नेक्स्ट, और ये जो है आर एच टू हंड्रेड, ये क्या है? ये एक दो चरणी रॉकेट है। कैसा है? दो चरण का रॉकेट है जो कि साढ़े तीन मीटर लंबा है, दस किलोग्राम पेलोड के साथ ही सत्तर किलोमीटर तक ये ऊंचाई को ले जाने में सक्षम है। ये इसके बारे में जानकारी है। अगला क्वेश्चन, अच्छा तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। कैसा लगा सेशन कमेंट में ज़रूर बताएं। और हमारा चैनल है online GS by Diwakar, जिसको कि आप SUBSCRIBE करें, अपने फ्रेंड्स तक शेयर करें। और ऐप आपको मिल जाएगा प्ले स्टोर्स पर, जिसको नाम है online GS by Diwakar, जिसको आप जाकर प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। उस पर आपको सभी नोट्स, पीडीएफ, टेस्ट सीरीज सब मिल जाएंगे आपको। सभी जो भी एग्ज़ाम आपके हैं टीचिंग से संबंधित या फिर अन्य संबंधित जो भी एग्ज़ाम है, railway, NTPC, SET, NET, JRF, अन्य जो भी एग्ज़ाम है आपको सभी आपको हमारे ऐप पर मिल जाएंगे। ज़रूर अपने फ्रेंड्स को इसको शेयर करें, आप भी देखें। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।